लोटस आयरवेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चोधरी आज हम बात करेंगे जिद्धी हो गया है आपका बच्चा तो हंडेल करने के लिए अपनाए हमारे एत तरीके तो आई शुरू करते हैं आज के वीडियो लेकिन उसे पहले बोलना चाहूंगा चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्क्राइब कर लें बेल आइकोन की घंटी बचा दें जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिले तो आई की कोशिस करें कि आखिर वो ऐसा क्यों है कि कई बार घरों में पैरेंट्स के बीच लडाई जगणों को देखकर भी बच्चे जिद्दी और चिर्चड़े हो जाते हैं तो वहीं बच्चों के जिद्दी होने के पीछे मोबाइल भी एक बड़ी बज़य है बच्पन से माता पित्據 बच्चे के हाथ में मोबाइल ठमा देते हैं ऐसे मिए अगर आप उसे मोबाइल दूर करेंगे तो वह जिद्धी हो जाएगा कई बार जिद्धी बच्चे अपनी बातों को मनमाने के लिए भी कहीं भी रोना सुलू कर देते हैं ऐसे में पैरेंट्स को उन्हें छुप कराना मुश्किल हो जाता है कि हम जानेंगे जिद्धी बच्चे को सांथ करने और उन्हें समालने का तरीका जिद्धी बच्चे को कैसे सांथ करें रोते हुए जिद्धी बच्चे को सांथ कराने के लिए आप उसकी डिमाइन पूरी करने के बजाए उससे बात करें बच्चा उस वक्त आपके हर एक बात सुनेगा क्यूंकि उसे अपनी पसंद की चीज चाहिए ऐसे में आप बच्चे को समय दें ना कि उस पर गुष्सा करें जब बच्चा रोए तो उसे बात करें और प्यार से पोचें कि आखिर वह क्यों डिबाइंड कर रहा है बच्चे के बाद पूरी सुने फिर उसे अपनी बात समझाये जब आप बच्चे को सुनेंगे तो बच्चा अपनी पूरी बात बोलते हुए खुद ही रोना बंद कर देगा कि जिद्धी बच्चे को समानने के लिए पता करें कि उसे चिछोड़ेपन का कारण क्या है अगर आपका बच्च्च्च मोबाइल पर ज्यादा समय बिताता है तो उसकी एक लिमिट सेट करें कि कई बार बच्चे मोबाइल में यूटूब पर कुछ ऐसे वीडियो देख लेते हैं जिन में बच्चे जिद्धी होते हैं और अपनी बात मन्वा लेते ऐसे में बच्चे को लगने लगता है कि ऐसा करने से उसके परेंट्स भी सब बात माल नेगे दूसरों के सामने कभी भी अपने बच्चे पर ना चिल लाएं बच्चे से जब भी बात करें तो ध्यान रखें कि आपकी आवाज तेज ना हो अगर आप उससे तेज आवाज में बात करेंगे तो बच्चे के मन में डर बैठ सकता है बच्चे को अनुशासित रखने के लिए नियम बनाएं बच्चे को अपने साथ पार्क में ले जाएं और उसके साथ खेलें जब बच्चा हर वक्त मोबाइल में बिजी रहेगा तो वह भारी दुनिया से दूर होने लगेगा जिससे चर्चड़ापन आता है है कय बार बच्चे अपने मन की बात मतापेता से कहने पाते हैं ऐसे में आप को उनसे बात करें और समय शुपर नके साथ बाहर घुमने भी जाएं ऐसा करने से आपका बच्ची के साथ बांड भेतर होगा यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जूरू बताएं धन्वाद